नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
गोपाल दास जी।
कहाँ के रहने वाले हैं?
मेरा डिस्ट्रिक्ट कुरुक्षेत्र, तहसील पेवा, गांव थाना है जी।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा आपने कब ली?
2017 में सर।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
ये जो परंपरागत देवी देवताओं की भक्ति करते हैं वही हम करते थे सर।
सर फिर आप sant rampal ji maharaj की शरण में कैसे आए?
मैं कुछ दिन से बीमार चल रहा था सर। पहले मेरे को डॉक्टर ने बता दिया भाई पत्थरी हैं तेरे तीन और ये इनके लिए दवाई लेते जाओ और ठीक हो जाओगे, पर ठीक नहीं हो रहा था। मैं डेढ़ दो साल से दवाई खाई, उसके बाद मैंने देसी दवाई खानी शुरू कर दी भाई जल्दी निकल जाए, ये निकल नहीं पा रही थी। और मेरे, मेरे को ऐसा लग रहा था कि भाई ये तो बहुत लंबा इलाज हो गया, बहुत दिन हो गए। इसके बाद मैंने दवाई बंद कर दी और दवाई ख-, खाते खाते भी नहीं ठीक रहा जा रहा था। फिर उसके बाद मैंने क्या किया कि मैं ये देसी जो दवाइयाँ होती हैं इन-, इनसे निकलवाने का चक्कर में पड़ गया और वो निकलवाना चाहिए तो उससे मेरा लीवर इफ़ेक्ट हो गया। फिर मैंने लीवर की दवाई खानी शुरू करी तो डॉक्टर, डॉक्टरों ने यहाँ तो कह दिया भाई नई प्रॉब्लम, बुखार ही इतना ज़्यादा बढ़, बढ़ गया कि भाई ठीक नहीं हो रहा है। उसके बाद मैं पीजीआई से दवाई लेने चला गया। पीजीआई से दवाई लेके आया, कुछ नहीं फ़र्क पड़ रहा था जी। कभी गोड्डे में दर्द, कभी पैर में दर्द, खड़ा होने की भी प्रॉब्लम हो गई थी। और उसके बाद फिर स-, एक भगत ने क-, कहा मेरे को, संत रामपाल जी के भगत मिले, वो बोले भाई ऐसे ऐसे करके आप परमात्मा का नाम लो और उससे आपको फ़ायदा होगा। तो मैंने कहा भाई म-, हमारे यहाँ तो पहले ही ये देवी देवताओं के काफ़ी पूजा करते हैं, हम इनसे पहले ही वो हैं, हम इस चीज़ में नहीं वो उद-, उलझना चाहते। वो बोले नहीं नहीं परमात्मा का नाम लो, आप बिल्कुल ठीक हो गए। भगत जी बोले भाई आपने सत्संग सुनने चल लेंगे। मैं, मैंने कहा भाई मेरे पास बैठा नहीं जाएगा, और बैठा नहीं जाएगा तो मैं आपका भी सत्संग में बाधा करूँगा, क्योंकि मेरे फोड़े हुए थे जी, मेरे, मेरे पास बैठा ही नहीं जा रहा था। मैं कभी टेढ़ा बैठता था, कभी सीधा नहीं बैठा जा रहा था, और इसीलिए मैं सोच रहा था कि भाई भगत के सत्संग में भी बाधा ना हो, इसलिए मैं नहीं जाऊँगा आपके साथ। रात को जब मैं सोया हुआ था तो रात को परमात्मा संत रामपाल जी महाराज स-, प्रकट हुए, तो उन्होंने मेरे उस दुख का निवारण किया और मेरे को एन बिल्कुल स-, सरे-, सामने दिखता रहा कि भाई ये क्या हो रहा है, भाई एकदम से सारा दर्द गायब हो गया अगले दिन, और मैं तीसरे दिन तुरंत सत्संग में चलने के लिए तैयार हो गया। उस सत्संग सुनने के बाद कुछ दिन बाद मैंने संत रामपाल जी महाराज से 2017 में नाम दीक्षा ली।
सर हमने सुना है कि जो भी श्रद्धालु sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेते हैं उनको बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं, चाहे वो आध्यात्मिक हो, भौतिक हो, शारीरिक हो या मानसिक हो। तो क्या आपको भी कोई लाभ प्राप्त हुए? क्योंकि पहले आप बहुत ज़्यादा दुखी थे।
संत रामपाल जी महाराज ने फिर जो भी सुख दिए उनको मैं भूल नहीं सकता हूँ जी। मैं, मैं तो सारी सारी रात बैठ के काटता था।
सर जब मैं दवाई खा खाते खाते वो रहता तो मेरी पथरी नहीं निकल रही। पथरी के दवाई खाते खाते फिर मेरा लीवर डैमेज हो गया। लीवर डैमेज होने के बाद फिर मैंने सोचा भाई अब डॉक्टरों से दवाई लेता लेता रहा लेता रहा। फिर मैंने देसी दवाई खानी शुरू कर दी। देसी दवाई खाने के बाद फिर भी मेरा कुछ नहीं हुआ तो संत रामपाल जी महाराज से दीक्षा लेने के बाद मेरी तीनों पथरी ठीक हो गई। और लीवर की प्रॉब्लम की वजह से जो भी मैं खाना खाता था वो पचता नहीं था और वो सही मतलब उसी टाइम मेरे को उठ के टॉयलेट के लिए जाना पड़ता था। और इसकी इसकी ये प्रॉब्लम मेरे को कई कई महीनों, कई काफ़ी दिन तक चल, चलती रही। फिर जब से मैं संत रामपाल जी महाराज से जुड़ा और उसके बाद ये प्रॉब्लम मेरी आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ख़त्म हो गई। संत रामपाल जी महाराज की दया से मैं अब बिल्कुल स्वस्थ हूँ और ना ही मैं कोई दवाई खाता और परमात्मा की रज़ा से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सर एक दिन ना मेरा मोटरसाइकिल चलते चलते एकदम उसमें भिड़ने लगा था। दूसरी मोटरसाइकिल इधर से आ रही थी, एक उधर से आ रही थी और ऐसे रुकी मोटरसाइकिल के मेरे को यही नहीं पता रहा किसने पीछे से सहार लियो, एकदम से रुक गई और मैं वहीं रुक गया, सहमा सहमा रह गया भाई आज तो परमात्मा सर पे ना होते संत रामपाल जी महाराज तो आज भाई क्या पता कितनी चोट लगनी थी, या परमात्मा की दया हुई कि मैं उस चोट से बच गया। सर मैं बैठने में भी असमर्थ था क्योंकि मेरे दोनों जंघासों में फोड़े निकले हुए थे और मेरे को किसी ने बता दिया भी तेरे को रांगण बै है, रांगण बै का तू वहाँ झाड़ा लगवा के आ। मैंने झाड़ा भी लगवाया, कुछ नहीं होया। सर मैं बहुत भटका इसके लिए, पर मेरी टांगें भी ऐसे जवाब देने लगी थी जैसे दर्द रहने लग गया था चौबीस घंटे। संत रामपाल जी महाराज की कृपा से आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ और सारी तरीके से परमात्मा ने अब मेरे को सत्संग सुनने में कोई दिक्कत नहीं आती। मैं ढाई तीन घंटे आराम से बैठ सकता हूँ, सत्संग सुन सकता हूँ। सर जो बीमारी थी वो सब सब की सब संत रामपाल जी महाराज की दया से ख़त्म हो गई। बैठा नहीं जावा था वो बैठा जाने लग गया और पथरी थी, पथरी का दर्द भी ख़त्म हो गया, पथरी भी निकल गई और साथ में परमात्मा ने ऐसी मौज कर दी जी। अब तो एक दिन मैं एक्सीडेंट से जो बचा था आज उनकी दया से मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। और लीवर की प्रॉब्लम जो थी मेरी वो अब बिल्कुल सही है। अब मैं रोटी तीन तीन या चार रोटी हर टाइम खा सकता हूँ जी, दिन में तीन बार भी खा सकता हूँ। संत रामपाल जी महाराज की दया से ही मैं ये करने में समर्थ हुआ हूँ जी।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए, तो जो श्रद्धालु आज आपको देख रहे हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जाओ और नाम दीक्षा लो और परमात्मा से जो लाभ मेरे को मिले हैं वो सबको मिलेंगे। ये साधना चैनल पर नीचे पट्टी चलती है, उसके अंदर परमात्मा का संत रामपाल जी महाराज का नंबर आता है, वहाँ से नंबर लेके जाके अपना अपने क्षेत्र में नाम दीक्षा लें और परमात्मा का लाभ उठाएं।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।